गुड मॉर्निंग, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हाजिर हूं मैं आज आपके सामने AWS की एक नई लैब लेके, जिसके बारे में काफी टाइम से आप लोग डिमांड कर रहे थे कि सर route 53 और जो S3 bucket में हम लोग वेबसाइट, Static website होस्ट करते हैं, उसको एक बार नए मैनेजमेंट कंसोल पे सर बना दीजिए, बिकॉज पुरानी लैब से हमें समझ नहीं आ रहा है। तो बहुत सारे लोगों के ये इशू थे, तो फाइनली मैं आज इस लैब को भी लेकर आ गया हूं और बिल्कुल लेटेस्ट मैनेजमेंट कंसोल पे जो अब तक यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है, मैं बिल्कुल आपको लेटेस्ट स्टेप्स के साथ Static website होस्ट करना आज सिखाऊंगा, जो बेहद आसान है। स्टेप बाय स्टेप आपको करना है। लेकिन उससे पहले एक जरूरी बात यह है कि आप लोगों ने यह सिर्फ लैब के लिए यहां पे इस वीडियो को देखना है। अगर आप route 53 या S3 की थ्योरी पढ़ना चाहते हैं या route 53 के बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो ऑलरेडी मेरे चैनल पे AWS की प्लेलिस्ट मौजूद है, 101 वीडियो उसके अंदर अवेलेबल है, आपने वो थ्योरी वहां से पढ़नी है। यहां सिर्फ आपको मैं लैब परफॉर्म करके दिखाऊंगा, उसमें क्या-क्या ऑप्शंस हैं, क्या चीजें हैं, वो ऑलरेडी मैं अपने पुराने वीडियोस जो मेरी पिछली प्लेलिस्ट पड़ी हुई है वहां पे डिस्कस कर चुका हूं, तो आज मैं उन्हें डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगा। सिंपली आपको लैब में S3, अ, बकेट के ऊपर वेबसाइट होस्ट करके दिखाऊंगा। आपने as it is same to same step follow करने हैं and you will be master on that concept, right. अगर आप ज्यादा डिटेल में जाना चाहते हैं, route 53 के हर चीज के बारे में जानना चाहते हैं, बहुत डिटेल में मैंने लेक्चर बना के रखे हुए हैं, मेरे चैनल के अंदर जाएं और प्लेलिस्ट में चेक करें AWS की, वहां आपको नजर आ जाएंगे। ठीक है, तो चैनल के अंदर सारी प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लें इस वीडियो को पढ़ने से पहले, बिकॉज हो सकता है आप डायरेक्ट इस वीडियो पे पहुंचे हो, तो पहले मेरी इस पुरानी प्लेलिस्ट को पढ़ लें, वहां route 53 को पढ़ें, S3 के बारे में पढ़ें और उसके बाद इस लैब को परफॉर्म करें। तो चलिए अब मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लेता, मैं यहां पे बोर्ड पे कुछ भी नहीं समझाऊंगा, सीधा आपको लैब में करके दिखाता हूं कि S3 bucket के ऊपर Static website कैसे होस्ट की जाती है।
तो लो जी, आ गए हम अपनी AWS के मैनेजमेंट कंसोल के ऊपर और फिलहाल मैं मुंबई रीजन में हूँ। और Static website बनाने के लिए सबसे पहले हमें हमारे डोमेन के नाम से ही एक बकेट क्रिएट करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले आप सर्विसेज पे क्लिक करिए और यहाँ देखें आपको ऑल सर्विसेज के अंदर स्टोरेज के अंदर जो पहला ऑप्शन दिख रहा है वो S3 का दिख रहा है, तो आप S3 पर क्लिक करिए और यहाँ आप सबसे पहले जिस भी नाम से आपने डोमेन अपना परचेज किया है उस नाम से आप अपनी बकेट क्रिएट करिए। अब आपको डाउट आ रहा होगा कि सर डोमेन कहाँ से परचेज किया, हमें तो पता ही नहीं है, आपने भी कुछ नहीं बताया, तो नो नीड टू वरी। अभी आप थोड़ा सा आगे देखें, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि डोमेन कहाँ से परचेज करना है और फिर इस लैब को कैसे करना है। तो आप याद रखें कि इसे करने से पहले आपको डोमेन परचेज करना है, तो एक बार पहले इस लैब को सिर्फ देख लें, उसके बाद आप दोबारा से इसको देखें डोमेन खरीदने के बाद। तो अभी मैंने डोमेन खरीदा हुआ है, इसीलिए अभी मैं डायरेक्ट डोमेन पर जाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं उस डोमेन के नाम से बकेट क्रिएट कर लेता हूं। तो आप यहां पे क्रिएट बकेट पे क्लिक करें और यहाँ बकेट का नेम आपको वही लेना है जो आपने डोमेन खरीदा है। तो जैसे मैंने technical Guftgu डॉट इन खरीदा हुआ है, तो आपने जो भी डोमेन खरीदा है hostinger से आप खरीद सकते हैं। तो वहां से खरीदने के बाद उस डोमेन को, जो भी डोमेन आपने रजिस्टर्ड कराया है, खरीदा है, वही डोमेन एज इट इज आपको उसी नाम से यह बकेट क्रिएट करनी है। रीजन आप कोई भी ले सकते हैं जहां भी आप ये बकेट क्रिएट करना चाहते हैं। तो फिलहाल मैं मुंबई में करना चाहता हूं तो मैंने मुंबई ले लिया है। उसके अलावा यहाँ पे देखें बकेट सेटिंग जो है वो ब्लॉक है, तो आप इसको अनब्लॉक कर दें। हालांकि आप कुछ चाहें तो स्पेसिफिक भी कर सकते हैं, पर फिलहाल मैं आपको पूरा अनब्लॉक करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आपको एक्नॉलेजमेंट देना पड़ेगा कि मेरे को इसके फायदे नुकसान पता है इसको अनब्लॉक करने के। वर्जनिंग में आप वर्जनिंग इनेबल कर दें और उसके बाद आप बकेट को क्रिएट कर दें। तो मेरी बकेट क्रिएट हो गई है और यहाँ पे देखें अब ये नज़र भी आने लगेगी। ये देखें मेरी बकेट मुझे नज़र आ रही है, तो आप इसके ऊपर क्लिक करें। अभी इस बकेट के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है, कोई भी फाइल नहीं है। तो मुझे पहले दो फाइलें क्रिएट करनी है, तो मैं डेस्कटॉप पे पहले वो क्रिएट कर लेता हूँ। माउस का राइट क्लिक करिए, न्यू में जाइए और एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करिए, इसको ओपन करिए और इसके अंदर आप लिखिए welcome to technical Guftgu website और यहाँ पे आप सेव में जाकर सेव एज करिए फाइल में जाके, और यहाँ इसका नाम आपने स्मॉल लेटर में index dot H T M L ही लेना है, कुछ और नाम नहीं ले सकते आप। और यहाँ सेव एज टाइप में ऑल फाइल्स पे क्लिक करिए और उसके बाद आप सेव कर दीजिए। तो ये देखें ये सेव हो गया है। और इस तरीके का अगर गूगल क्रोम ब्राउजर आपके सिस्टम में इंस्टॉल है तो इस तरीके का आइटम आपको नजर आएगा और इंडेक्स की फाइल कुछ इस तरीके की नजर आएगी। अब मैं दोबारा टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ओपन करता हूं और यहाँ पे लिखता हूं एरर पेज और इसको भी मैं सेव कर लेता हूं सेव एज करके। आपको एरर पेज भी बनाना पड़ेगा और इसका नाम भी आपको error dot H T M L देना पड़ेगा स्मॉल लेटर्स में, error dot H T M L. और यहाँ पे आप ऑल फाइल्स पे क्लिक करके सेव कर दें तो ये फाइल भी आपकी एरर के नाम से सेव हो गई है, आपको नजर आ रही है। अब इन दोनों फाइल्स को मुझे अपलोड करना है इस बकेट के अंदर, तो मैं अपलोड पे क्लिक करता हूँ और यहाँ देखें ऐड फाइल का ऑप्शन मेरे पास आ रहा है, तो ऐड फाइल पे क्लिक करिए, डेस्कटॉप पे जाइए क्योंकि दोनों फाइल डेस्कटॉप पे क्रिएट की है मैंने। तो एक मैंने एरर फाइल क्रिएट की है, इसको ओपन कर लेते हैं और अपलोड कर लेते हैं। सिंपली आपकी एरर फाइल आ गई है। इसके बाद अगर आप एक और फाइल ऐड करना चाहते हैं तो आप दोबारा जाएं और अब की बार आप इंडेक्स फाइल को सिलेक्ट करके ओपन कर लें। दोनों फाइलें आपकी ओपन हो गई हैं। अब इसके बाद आप अपलोड पे क्लिक कर दें तो देखिए मेरी दोनों की दोनों फाइल अपलोड हो चुकी हैं। मैं एग्जिट कर रहा हूं और ये देखिए मुझे दोनों फाइलें यहाँ नज़र आ रही हैं। दोनों फाइलों को आप सिलेक्ट करें और एक्शन में जाएं और यहाँ लास्ट ऑप्शन आपको नजर आएगा मेक पब्लिक का। आप इन दोनों फाइल्स को पब्लिक कर दें तो अब देखें दोनों फाइल मेरी पब्लिक हो जाएंगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना है मेक पब्लिक।
तो मेरी फाइल्स पब्लिक हो चुकी हैं। ये मैंने क्यों किया? ताकि दुनिया में कहीं पर भी, जहां पर भी मेरी वेबसाइट का लॉग यूआरएल कोई लॉगिन करे technical guftgu डॉट इन, उनको ये पेज नज़र आना चाहिए। अगर आपने W W W dot technical Guftgu dot in नाम आप देना चाहते हैं वो भी देख सकते हैं, फिर आपका जो वेब पेज है वो उस पर नज़र आएगा W W W dot technical Guftgu dot in पर। तो ये काम करने के बाद अब मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पे एग्जिट करता हूँ और अब मैं जाता हूँ प्रॉपर्टीज़ में। यहाँ देखें प्रॉपर्टीज़ के अंदर बहुत सारे ऑप्शन नज़र आएंगे, बकेट वर्जनिंग नज़र आएगा, डिफ़ॉल्ट एन्क्रिप्शन नज़र आएगा, क्लाउड ट्रेल नज़र आएगा, नोटिफिकेशंस नज़र आएगा और यहीं आपको नीचे एक ऑप्शन नज़र आएगा सबसे लास्ट जो है Static Website Hosting. आप इस पे एडिट पे क्लिक करिए और यहाँ देखें यह पूछ रहा है कि आप क्या Static Website Hosting करना चाहते हैं। मैं कहता हूँ हाँ, तो आप इनेबल कर दें और इनेबल करने के बाद ये कहता है कि क्या आप Static Website बनाना चाहते हैं या इस रिक्वेस्ट को कहीं और रीडायरेक्ट करना चाहते हैं। तो मैं कहता हूं कि मैं एक Static Website क्रिएट करना चाहता हूं, तो इसी पे सिलेक्ट रहने दें। अब आप उन्हीं फाइल का नाम जिस नाम से आपने अपलोड किया है index dot H T M L, वो नाम यहाँ पे लिख दें, error dot H T M L, उस नाम को आप यहाँ टाइप कर दें और उसके बाद यहाँ पे आप सेव चेंजेस पर क्लिक कर दें। इसके बाद देखें ये काम हो चुका है। अब मैं परमिशन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको नजर आएगा एक ऑप्शन बकेट पॉलिसी का। आप यहाँ एडिट पे क्लिक करें और पॉलिसी आपने लिखनी नहीं है तो आपने परेशान नहीं होना कि पॉलिसी मैं कहाँ से लिखूंगा। आप सिंपल गूगल पे जाएं और यहाँ आप, मैं आपको दिखाता हूँ, आप यहाँ टाइप करें A W S bucket policy example. तो यहाँ देखें आपको पहला ही ऑप्शन नजर आएगा बकेट पॉलिसी एग्जाम्पल्स का S three स्टोरेज सर्विसेज के लिए। यहाँ पे देखें आपको जो सेकंड नंबर का ऑप्शन नजर आ रहा है granting read only permission to an anonymous user, आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ये वाला एक कंटेंट नजर आएगा, मैं दिखा भी देता हूँ, granting read only permission to an anonymous user, इसके अंदर आपको ये कंटेंट नजर आ रहा है। आप इसको यहाँ से कॉपी कर लें, ये कॉपी का ऑप्शन है। और कॉपी करने के बाद आप दोबारा से अपने कंसोल पे जाएं और यहाँ इस पॉलिसी जनरेटर में एडिट बकेट पॉलिसी के अंदर यहाँ आप इसे पेस्ट कर दें। इसके बाद आपको सिर्फ एक चेंज करना है, यहाँ पे ये जो दिखा हुआ है डीओसी एग्जाम्पल बकेट, इसकी जगह आपने अपनी बकेट का नाम लिखना है technical Guftgu डॉट इन। जो भी आपकी बकेट का नाम आपने दिया है, क्योंकि आपने जो डोमेन परचेज किया है आपने वही नाम बकेट को दिया है और वही नाम आपको यहाँ पर देना है। उसके अलावा ये सब कुछ बड़ा इजी है। वर्जन का डेट यहाँ पे डाला है, डेट आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आईडी जो है आपकी पब्लिक रीड है कि भाई मेरा जो कंटेंट है वो पब्लिक रीड रहे, कोई भी रीड कर सकता है। अलाउ कर रहा हूँ मैं सबको रीड करने के लिए। सारा कंटेंट स्टार का मतलब है जितना भी कंटेंट बकेट के अंदर है सब रीड किया जा सकता है। तो ये एक इस तरीके की एक पॉलिसी है, बड़ी सिंपल सी ये इन्होंने यहाँ लिखी हुई है। आप सेव चेंजेस कर दें, ये पॉलिसी यहाँ पे सेव हो जाएगी।
इतना काम होने के बाद देखिए मेरी बकेट के नीचे पब्लिकली एक्सेसिबल भी नजर आ रहा है। इतना काम होने के बाद आप दोबारा सर्विसेज में जाएं, यहाँ पे आप route 53 का ऑप्शन आपको नजर आएगा नेटवर्किंग के अंदर, देखें ये तीसरे नंबर पे, आप इस पर क्लिक करें। यहाँ देखें ये बहुत सारे ऑप्शन आपको नजर आ रहे हैं। यहाँ आपको क्रिएट होस्टेड जोन का ऑप्शन नजर आएगा, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पे आपको डोमेन का नेम वही लेना है जो आपने अपनी वेबसाइट का नाम लिया है या डोमेन खरीदा है, technical guftgu डॉट इन। उसके बाद डिस्क्रिप्शन कुछ देना चाहते हैं दे दें। पब्लिक होस्टेड जोन ही आपको लेना है क्योंकि आप चाहते हैं कि मेरी वेबसाइट पूरी दुनिया से एक्सेस हो सके। उसके बाद टैग देना चाहते हैं दे दें, अदरवाइज क्लिक करें क्रिएट होस्टेड जोन पर। तो देखिए मेरा होस्टेड जोन क्रिएट हो गया और क्रिएट होने के बाद यहाँ दो चीज़ें मुझे नजर आएंगी, एक नजर आएगा nameserver और एक नजर आएगा एस ओ ए। ठीक है, तो यहाँ पे दो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। अब मुझे करना क्या है कि मुझे पहले अपने डोमेन पे जाके ये nameserver वहाँ अपडेट करने पड़ेंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ आपने डोमेन कहाँ से खरीदना है, क्योंकि उसके बाद ही आप इस लैब को स्टार्ट करें करना, क्योंकि जब तक डोमेन नहीं खरीदोगे तब तक आप बकेट का नाम कैसे डिसाइड करोगे कि क्या लेना है। तो आप पहले अपने डोमेन के लिए आप जाएँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप गूगल क्रोम ब्राउज़र में जाएँ, hostinger के ऊपर पे यहाँ क्लिक करिए। तो ये कुछ पूछ रहा है तो इसको अब मैं कह देता हूँ I am human. तो देखिए इस तरह का कुछ hostinger की वेबसाइट का पेज आपको नज़र आएगा जहां से आप अपना डोमेन खरीद सकते हैं। तो आप देखें यहाँ पे आपके पास ये तीन तरह के प्लान नज़र आ रहे हैं वेबसाइट होस्टिंग के लिए। Choose your web hosting plan, यहाँ पे सिंगल शेयर्ड होस्टिंग प्लान है जो सबसे सस्ता है, तो आप यहाँ से खरीद सकते हैं। अकॉर्डिंग टू मी ये आपके लिए बेस्ट रहेगा क्योंकि यहाँ पे आपको ये सबसे सस्ता मिलेगा। आप अपना डोमेन यहाँ से खरीद सकते हैं, एक वेबसाइट चल जाएगी, टेन जी बी की एस एस डी स्टोरेज मिलेगी, ईमेल अकाउंट भी आपको यहाँ मिलेगा और एस एस एल भी आपको यहाँ मिलेगा। तो आप अपना डोमेन यहाँ से खरीद लें। अगर आप एक प्रोफेशनल वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो इट्स बेटर कि आप hostinger से बनाएं, अदरवाइज बहुत सारे ऑप्शंस मार्केट में अवेलेबल, कहीं से भी कोई भी डोमेन आप खरीद सकते हैं इस लैब को करने के लिए। किसी फ्रेंड के पास डोमेन अवेलेबल है उससे भी आप इस लैब को करके देख सकते हैं। तो ये मोस्ट पॉपुलर है इनका, जो मैं यूज़ करूँगा वो ये वाला अकाउंट है जिसमें मेरे पास हंड्रेड वेबसाइट होस्ट करने का अकाउंट होगा, twenty G B S S D storage होगी और twenty five thousand visit monthly मेरे पास है, ईमेल भी मेरे पास है, एस एस एल भी है, बहुत सारी चीज़ें मुझे यहाँ हैं। और ये इनका टॉप लेवल का प्लान है जिसका पर मंथ चार्ज जो है वो three point nine nine U S D है। आप इसको भी परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर भी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें आपको मिलेंगी, जैसे गूगल एड्स क्रेडिट मिलेगा आपको, वर्डप्रेस एसिलरेशन आपको मिलेगा, thirty days money back guarantee आपको मिलेगी, गिट एक्सेस है, एस एस एच एक्सेस है, डेली बैकअप है और फ्री सी डी एन भी अवेलेबल है। तो ये कुछ इनके प्लान्स हैं, आप कोई भी प्लान ले सकते हैं। प्लान लेने के बाद आप लॉगिन करें।
यहाँ लॉगिन का ऑप्शन अवेलेबल है। तो ये इस तरीके का देखें मेरा होस्टिंजर का अकाउंट आपको नज़र आ रहा है और इसी तरीके का अकाउंट आपका भी क्रिएट हो जाएगा जब आप अपना एक अकाउंट यहाँ पे परचेज करेंगे, क्रिएट करेंगे गूगल के थ्रू और डोमेन परचेज करेंगे। इसके लिए आप मेरी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, COUPON CODE भी अवेलेबल है और आप वहां से डायरेक्ट इस पेज पे आके परचेजिंग कर सकते हैं और डिस्काउंट भी हासिल कर सकते हैं। आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाके तो आपको पता चलेगा, तो आप वहां से डिस्काउंटेड कूपन लेके सस्ते में काम चला लेना, ज़्यादा महंगा लेने की ज़रूरत नहीं है। अब देखें आपने करना क्या है, आपको यहाँ पे डोमेन नज़र आएगा। आपके केस में आप पहले डोमेन को रजिस्टर कर लें, उसमें कुछ नहीं करना आपको। देखें यहाँ सेटअप नज़र आ रहा है, तो आप जैसे ही सेटअप पे जाएंगे आपको आपका डोमेन नज़र आएगा। आप डोमेन कोई भी पसंद का ले लें और उसको लेके डन कर दें। उसके बाद देखें यहाँ डोमेन का जो ऑप्शन है, यहाँ पे आप जाएंगे, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको आपका लिया हुआ डोमेन यहाँ नज़र आएगा। जैसे मुझे मेरा technical Guftgu dot in domain नज़र आ रहा है। अब जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन नज़र आएगा D N S name servers, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ आपको देखें अभी ये डिफ़ॉल्ट होस्टिंजर nameserver दिखा रहा है, लेकिन उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है चेंज nameserver का, आपको इस पर क्लिक करना है क्योंकि मुझे ये nameserver जो डिफ़ॉल्ट यहाँ दिए हुए हैं इन्हें बदल के AWS के nameserver डालने हैं। तो अब मैं जाता हूँ अपनी AWS के मैनेजमेंट कंसोल पे और यहाँ देखें nameserver में मुझे चार nameserver नज़र आ रहे हैं। तो मैं ये पहला nameserver कॉपी करता हूँ, पूरे का पूरा कॉपी कर लेता हूँ और करने के बाद मैं यहाँ पेस्ट करता हूँ और लास्ट में डॉट लगा हुआ है इसे आप हटा दें। उसके बाद दूसरे nameserver पे आएँ, अब यहाँ पे दूसरा nameserver आप कॉपी करें, फिर यहाँ पे जाएं और इस nameserver को यहाँ पेस्ट कर दें और इसका भी डॉट हटा दें। फिर आप यहाँ पे आके तीसरा nameserver कॉपी करें, फिर आप यहाँ पे आएँ, इसको पेस्ट करें और इसका भी डॉट हटा दें। फिर आप यहाँ पे आएँ और ये चौथा nameserver भी कॉपी करें और फिर आप यहाँ आके इसे पेस्ट कर दें और इसका भी लास्ट डॉट हटा दें और इसके बाद आप सेव पे क्लिक करें। तो ये चारों के चारों nameserver मैंने होस्टिंजर में अपडेट कर दिए हैं। अब मैं दोबारा, मुझे अब होस्टिंजर पे कुछ नहीं करना है, मुझे सिर्फ ये nameserver अपडेट करने थे AWS वाले, सो that जब भी मेरे technical Guftgu डॉट इन को कोई सर्च करे तो वो रिक्वेस्ट पहले होस्टिंजर के पास जाएगी। होस्टिंजर अपने nameserver में देखेगा यार ये तो AWS पे इसका काम हो रहा है, तो वो इस रिक्वेस्ट को इस nameserver पे भेज देगा और इस nameserver के थ्रू ये रिक्वेस्ट पहुंच जाएगी AWS अकाउंट के पास और S3 में जो भी पेज मैंने बना रखा है वो पेज मेरे यूज़र को नज़र आएगा। तो दिस इज़ द कॉन्सेप्ट। अब मुझे जाके यहाँ पे देखें एक ऑप्शन नज़र आ रहा है क्रिएट रिकॉर्ड का, तो मैं अब एक रिकॉर्ड सेट क्रिएट करूँगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ क्रिएट रिकॉर्ड और यहाँ देखें आपने राउटिंग पॉलिसी डिफरेंट डिफरेंट है। अगर इसके बारे में आपको नहीं पता है तो ऑलरेडी जो मेरी AWS की सीरीज़ है वहाँ पे ये सारी चीज़ें मैंने बहुत डिटेल में पहले ही एक्सप्लेन की हुई हैं। आप वहाँ जाएं और पहले इन सारी राउटिंग पॉलिसीज़ को पढ़ लें। ये route 53 नाम का जो मेरा टॉपिक है वहाँ पे ये मैंने डिटेल में बताया हुआ है, तो थ्योरी आप वहाँ से पढ़ें। बाकी आपने जो लैब करनी है, अपडेटेड लैब करनी है 2021 की बिल्कुल लेटेस्ट लैब जो यूट्यूब पे अभी तक नहीं है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो वो मेरे से गलती से कैंसिल हो गया, मैं दोबारा क्रिएट रिकॉर्ड पे क्लिक करता हूँ।
राउटिंग पॉलिसी को डिफॉल्ट रखता हूँ। देखिए यहाँ पे आपने अभी technical Guftgu डॉट इन आपकी बकेट का नाम है तो आप इस जगह को खाली छोड़ दें, लेकिन आपने अगर बकेट का नाम W W W dot technical Guftgu dot in दिया है तो आप यहाँ खाली जगह में डब्ल्यू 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 लिख सकते हैं, तब आपका वो W W W dot technical Guftgu dot in जो भी कोई सर्च करेगा इंटरनेट पे उसे आपका बकेट का कंटेंट नजर आएगा। लेकिन फिलहाल मैंने बकेट में बकेट नेम में डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं लगाया है तो मैं इसे खाली छोड़ देता हूँ और यहाँ इस एलियास पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद देखें ये डिफ़ॉल्ट है, रिकॉर्ड टाइप आपको डिफ़ॉल्ट ही लेना है, बाकी चीज़ें अभी आपको कुछ नहीं लेनी है। ये क्या है ये मैंने थ्योरी में एक्सप्लेन हालांकि किया हुआ है। एंड पॉइंट में आप आएँ, यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ आपको एक ऑप्शन नजर आएगा alias to S three website end point, आप इस पर क्लिक करें। अब आप चूज रीजन करें, आपने अपनी बकेट कहाँ बनाई है, मैंने मुंबई में बनाई है, मैं मुंबई को सिलेक्ट कर रहा हूँ। और जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करूँगा ये देखें मुझे मेरी वेबसाइट और ये technical Guftgu डॉट इन नाम से नज़र आ रही है एक बकेट, ये नज़र आनी चाहिए। अगर आपको नज़र नहीं आई है इसका मतलब आपने लैब में कुछ गड़बड़ की है, आप उस लैब को दोबारा करें, और कोई तरीका नहीं है। तो आपको ये अपने आप नज़र आना चाहिए, अगर आपने सब कुछ सही किया है तो ये आपको नज़र आएगा। आप इसे सिलेक्ट करें और क्रिएट रिकॉर्ड पे क्लिक कर दें तो मेरा रिकॉर्ड सेट परफेक्टली क्रिएट हो चुका है। आई होप अब कुछ देर के अंदर मेरी वेबसाइट एक्टिव हो जाएगी। मैं चलता हूं और एक बार गूगल पे सर्च करके देखता हूं technical Guftgu डॉट इन और मैं सर्च करता हूं। अभी मुझे नज़र नहीं आ रहा है, it will take some time, but थोड़ी देर के अंदर मुझे ये एक्टिव नज़र आएगा। It will take time but ये एक्टिव हो जाएगा, नो नीड टू वरी। तो थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें, कई बार आधा घंटा एक घंटा भी लग जाता है, कई बार ये दस मिनट में भी एक्टिव हो जाता है। तो जैसे ही एक्टिव होता है मैं आपको दिखाता हूँ रिफ्रेश करके, और यहाँ आपको आपका वेब पेज नज़र आएगा। तो दोस्तों अब हम ज़रा चेक करके देखते हैं कि हमारी वेबसाइट स्टार्ट हुई है कि नहीं हुई है। हालांकि इससे तकरीबन तीन से चार घंटे के बाद मैं चेक कर रहा हूँ, क्योंकि कई बार डोमेन अपडेट होने में टाइम लग जाता है। तो आपको भी परेशान नहीं होना है, हमने लैब बिल्कुल परफेक्टली की है, मैंने कोई भी स्टेप स्किप नहीं किया है, बट आपको दो से तीन घंटे का वेट करना है अपडेट होने में। बल्कि आपके पास मेल भी आएगा, जिस भी आपने मेल आईडी से अपना अकाउंट क्रिएट किया होगा हॉस्टिंजर के ऊपर, और वहाँ आपको वो बताएगा कि अब आपका जो डोमेन है वो लाइव हो चुका है, आपकी वेबसाइट लाइव हो चुकी है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, मैं जब technical Guftgu डॉट इन यहाँ पे सर्च करूँगा तो देखिए अभी ये मेरे को यहाँ पे दिखा रहा है this domain is park free. तो ये इसलिए दिखा रहा है क्योंकि ये यहाँ की कैश मेमोरी में पड़ा है। लेकिन अब मैं देखें जैसे ही न्यू इन प्राइवेट वीडियो में जाता हूँ तो यहाँ ये कैश मेमोरी का डेटा नहीं उठाता, तो अब ये दिखा देगा जो भी एक्चुअल चल रहा होगा। तो देखें technical Guftgu डॉट इन जैसे ही मैं टाइप करूंगा मुझे मेरी वेबसाइट नजर आ रही है, welcome to technical Guftgu website. आप चाहें तो गूगल क्रोम पे भी चेक कर सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ।
गूगल क्रोम के भी आप प्राइवेट में इनकॉग्निटो मोड में जाएं और यहाँ पे आप चेक करें TECHNICAL GUFTGU। मैं इनकॉग्निटो में इसलिए जा रहा हूँ ताकि मुझे कोई <clears throat> पुराना डेटा ना मिले, फ्रेश डेटा मिले। तो ये देखिए यहाँ पर भी मेरी वेबसाइट मुझे एक्सेस हो रही है। हालांकि ये मैं आपको दोबारा बता दूं कि 2 से 3 घंटे लग जाते हैं अपडेट होने में इन सारी चीज़ों को, तो आपको पेशेंस रखना है और 2-3 घंटे बाद आप चेक करिएगा, आपकी लैब परफेक्टली चल रही होगी, आपका जो डोमेन होगा वो परफेक्टली वर्क कर रहा होगा। तो this is all about static website, जो आई होप आपको समझ आ गया होगा। और यहाँ पे ये सब करने के बाद आप इस route 53 को होस्टेड जोन को डिलीट ज़रूर कर दें, अदरवाइज़ आपकी बिलिंग होगी। और इसके मंथली चार्जेस भी होते हैं होस्टेड जोन बनाने के, तो वो तो आपके लगेंगे ही लगेंगे, बट उससे आपको परेशान नहीं होना, आपके पैसे कटेंगे नहीं, आपका बिल ज़रूर शो होगा बट आपको पैसे वो देने नहीं हैं। तो यहाँ आप सबसे पहले अपना जो ए रिकॉर्ड है इसे आप डिलीट करें और यहाँ पे आप डिलीट रिकॉर्ड पे क्लिक कर दें, ये आपका रिकॉर्ड डिलीट हो जाएगा। और एक बात और, अगर आप डोमेन खरीदना चाहते हैं तो मेरी इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इस होस्टिंजर का लिंक पड़ा हुआ है, वहां जाके आप TECHNICAL GUFTGU को COUPON CODE लगा के आप सस्ते में डोमेन खरीद सकते हैं और इस लैब को प्रैक्टिस कर सकते हैं और फ्यूचर में उस पर वेबसाइट भी होस्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको करके दिखाई है। तो ये सारी चीज़ें ज़रूर आप करके देखें, बहुत दिलचस्प हैं। और मैं अब आपको लेके चलता हूँ डैशबोर्ड पे और यहाँ पे मैं इसका होस्टेड जोन भी डिलीट कर देता हूँ। और यहाँ पे इसे आप सिलेक्ट करिए और यहाँ डिलीट पे क्लिक करिए और यहाँ आप डिलीट टाइप कर दीजिए तो आपका होस्टेड जोन डिलीट हो जाएगा। तो ये होस्टेड जोन डिलीट हो चुका है। अब आप अपनी बकेट पे जाएं और बकेट को भी डिलीट कर दें। देखिए अगर अब मैं इनकॉग्निटो मोड में जाके यही डोमेन दोबारा चलाऊंगा TECHNICALGUFTGU.in, तो अभी ये आ रहा है, देखिए फिर भी आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि ये इसकी कुछ अभी कुछ देर तक सर्वर अपडेट नहीं हुआ है। हमने डिलीट ज़रूर कर दिया पर सर्वर को ये चीज़ नहीं पता कि अभी ये चीज़ डिलीट हो गई है। तो थोड़ी देर बाद ये रिफ्लेक्ट करेगी और इस चीज़ में टाइम लगता है, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आपने वेट करना है, एकदम से रिफ्लेक्ट नहीं होगा क्योंकि आप ग्लोबली अपनी वेबसाइट को पब्लिकली पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं सर्वर पे जाने में, उन चीज़ों को अपडेट होने में टाइम लग जाता है। तो ये अभी रिफ्लेक्ट नहीं होगा। कई बार ये एकदम रिफ्लेक्ट होता है, कई बार ये टाइम ले लेता है। तो आपको परेशान नहीं होना है, आपने लैब बिल्कुल परफेक्ट की है, सब कुछ आपने बहुत अच्छे से किया है। अब आप चाहें तो अपनी S3 Bucket में जाके बकेट के कंटेंट को भी डिलीट कर दें और बकेट को भी डिलीट कर दें। उसको भी करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। मैं S3 Bucket पे आ गया हूँ। यहाँ पे आपने इस बकेट को सिलेक्ट करना है और सबसे पहले आपने इसे एम्प्टी करना है। जब तक ये एम्प्टी नहीं होगी, ये डिलीट नहीं होगी, तो आप इसे पहले एम्प्टी कर लें, जिसके लिए परमानेंटली डिलीट आपको यहाँ टाइप करना है। तो मैं यहीं से कॉपी करके यहाँ टाइप कर रहा हूँ।
तो ये मेरी परमानेंटली डिलीट हो गया हो गया है। अब ये एम्प्टी हो चुकी है, अब मैं इसे डिलीट कर सकता हूँ। तो यहाँ मेरे को इसे डिलीट करना है, उसके लिए technical Guftgu डॉट इन यानी बकेट का नाम आपको लिखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और मैं डिलीट बकेट करता हूँ तो मेरी बकेट डिलीट हो गई है, सारा चीज़ डिलीट हो गया, यानी अब मेरे कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। आई होप लैब परफेक्टली आपको समझ आ गई होगी। सबसे लेटेस्ट लैब मैंने आपको कराई है, इससे ज़्यादा डिटेल लेटेस्ट नहीं है। अपने दोस्तों को भी बताएं क्योंकि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत जल्दी मैं अपना खुद का एक बैच इस साल कोशिश करूंगा कि लेकर आऊं आपके लिए और लाइव ट्रेनिंग आपको दूं इसी नए कंसोल के ऊपर, सो दैट आप नए कंसोल के ऊपर सारी चीज़ें सीख पाएँ। तो आप लिंक्डइन पे ज़रूर मेरे साथ कनेक्ट हो जाएं, लिंक्डइन अकाउंट के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, हमारे फेसबुक ग्रुप के ऊपर, सो दैट आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए चलते हैं अपने बोर्ड की तरफ।
आई होप यार आपको लैब समझ आ गई होगी, कोई मसला नहीं हुआ होगा। बड़ी दिलचस्प लैब थी, काफी कुछ बताया और मैंने हॉस्टिंजर पे आपको ये होस्ट करके दिखाई है। आप किसी भी डोमेन कहीं से भी आप परचेज कर सकते हैं, चाहे वो फ्री नोम हो, चाहे वो गो डैडी हो या हॉस्टिंजर, क्योंकि हॉस्टिंजर पे जो है हम लोग वेबसाइट जो है प्रोफेशनली डेवलप कर सकते हैं, तो आप वहां भी इसे करके देख सकते हैं। तो आई होप आपको आज की लैब इंटरेस्टिंग लगी होगी, आप इजीली परफॉर्म कर पाए होंगे। कोई भी मसला है तो हमारे फेसबुक ग्रुप Technical Guftgu को ऑफिशियल को आप ज्वाइन करें। वहां पे ज्वाइन करने के बाद आप अपने सवालों को पोस्ट कर सकते हैं और उनका जवाब हमारे मेंबर विद इन कुछ मिनट्स या कुछ आवर्स के अंदर आपको देने की कोशिश करते हैं। तो एक कम्युनिटी है हमारी बहुत स्ट्रांग, जहां पर आप जुड़ सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ यार ये वीडियो शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं और बहुत टाइम से हमें फॉलो कर रहे हैं तो हमें ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करें, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है इन वीडियोस को बनाने में और बार बार इन्हें अपडेट करके आपको लाने में। पिछली मैंने AWS सीरीज बनाई, मुझे बहुत मेहनत लगी, पूरा कंसोल चेंज हो गया और आपकी डिमांड पे अब हम दोबारा से कोशिश कर रहे हैं कि चीजों को नए फॉर्मेट में भी आप तक लेकर आए। तो प्लीज हमें सपोर्ट करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें। ख्याल रखें अपना और दुआओं में याद रखें।